गर्मी अपने पूरे शवाब पर है अब दो बहर के साथ साथ सुबह और रात में भी भयंग कर गर्मी पढ़ने लगी है तपती गर्मी में जहां घर के कूलर जवाब दे जाते हैं तो वहीं सिर्फ एसी ही रहत देते हैं कई लोगों को एसी लगवाना जहंजट का काम लगता है पहले खरीदने के लिए मोटी रकम दो और फिर ज्यादा बिजली का बिल भी भरो भले ही मार्केट में फाइव स्टार रेटिंग वाले एसी मौझूद हैं लेकिन दिन भर चलने पर बिजली का बिल तो जादा आता ही है ऐसे में दा एनेच जीरो आपको उन एसी के बारे में बताने जा रहा है जो बिजली से नहीं चलते हैं और तो और इन एसी के दिन भर चलने के बाद भी बिजली का बिल नहीं आएगा यानि थंडी हवा खाएं वो भी बिना टेंशन सबसे पहले बात सोलर एयर कंडिशनर की इंडियन मार्केट में कई सोलर एसी मौझूद हैं या बिजली से नहीं बलकि सोलर पावर से चलते हैं इन में प्लेट लगी होती है जो सूरज से एनरजी लेती है और फिर एसी चलाने में मदद करती है यानि इसकी पैटरी सूरज की रोष्णी से चार्ज होती है इसकी कीमत नॉर्मल एसी से थोड़ी ज़्यादा है लेकिन वन टाइम इनवेस्टमेंट करके आप ज़्यादा बिजली के बिल से बच सकते हैं अब बात सिन्फिन डेर टन सोलर पीसी उ स्प्लिट इनवर्टर एसी की इस सोलर एर कंडिशनर को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि एसी सोलर पीवी पर अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेस पर चलता है जो बदले में ग्रिट बिजली की मांग को बचाता है डेर टन वाला सोलर एसी कमड़े को ठंडा करने की अवश्रक्ता के आधार पर अपनी कैपसिटी को आटोमेटेकली एड़श्ट करता है इस एसी की कीमत मार्केट में 50,000 रुपे के करीब है अपना प्लास्टिक फाइवर स्वेट 20 सोलर एर कंडिशनर दो टन कैपसिटी के साथ आता है ये प्लास्टिक फाइवर स्प्लिट एसी है ये सिन्फिन देर टन सोलर पी स्प्लिट इन्वर्टर एसी से कुछ सस्ता होता है लेकिन होता बहुत कामका है दिन भर इस AC को बिना विजली के टेंशन के आप चला सकते हैं अब आखरी में आपको बताते हैं 4,000 रुपए बचाने का तरीका दरसल 5 स्टार डेर टन वाला AC हर घंटे 1490 वाट विजली खपत करता है यूनिट्स के हिसाब से देखें तो हर घंटे 1.5 यूनिट विजली की खपत ऐसे में अगर आप AC को 12 गंटे चलाते हैं तो 18 यूनिट की खपत होगी यानि 7,5 रुपए यूनिट के हिसाब से देखें तो हर दिन का विजली का बिल 135 रुपए की करीब आएगा यानि महीने का 4,000 रुपए इस हिसाब से इन AC के इस्तमाल से आप महीने में 4,000 रुपए की बचट कर सकते हैं तो क्या सोच रहे हैं है ना मुनाफे का सौता तो आप भी गर्मी में पसीना ना बहाएं और दा एनेच जीरो की सरा पर तुरंत इन में से कोई एक AC लगवाएं और ठंडी ठंडी हवा खाएं